हेलो एवरीवन, दोस्तों नमस्कार। स्टार्ट करते हैं अपने डिस्कशन को। अभी तक हम लोगों ने क्या कर आ, क्या करा है, जो कंबाइंड डिस्कशन हमारी चल रही है पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर की, हम उसके अंदर मेंबरशिप देख चुके हैं पार्लियामेंट की, ठीक है, कि what are the grounds of various qualifications and disqualification जो कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट ने ले डाउन कर रखे हैं। अब हम राज्यों के लेवल पर आ जाते हैं और बात करते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज की, स्टेट लेजिस्लेचर की। तो सबसे पहले बात करते हैं क्वालिफिकेशंस की, मेंबरशिप ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर, जिसके अंदर हम लोग बात करने वाले क्वालिफिकेशन की। अब देखो, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, it has laid down following qualifications for a person to be chosen as member of the state legislature. Parallelly मैं एक बारी आपके लिए, ताकि आप सबको ठीक लगे डिस्कशन, मैं पार्लियामेंट की भी साइमल्टेनियसली खोल के बैठ रहा हूँ क्वालिफिकेशन। सबसे टफ कौन सी? सबसे टफ, हाँ, क्योंकि एक्चुअली जब सिटीजन ही नहीं होगा इंडिया का तो बाकी सब क्या ही होगा, ठीक है। उसके बाद ही और she must make and subscribe to an oath और एफर्मेशन। अभी वो एफर्मेशन नहीं है ठाकुराइन जो हम करते हैं रूल 369 और वो करके, ठीक है, crore of money money are floating towards me, universe please fulfil this affirmation, ये वो एफर्मेशन नहीं है। इनको मेडिटेशन वाली एफर्मेशन नहीं करनी है वहाँ खड़े होकर, इनको शपथ लेनी है संविधान के सामने, है ना। शी और ही मस्ट मेक और सब्सक्राइब टू एन ओथ। अच्छा, अभी तक तो हम ही वर्ड यूज करते थे, अब देखो ना, लेकिन जैसे यहीं पर ये चीज़ गलती हो जाएगी, है ना शाइनी। करंट जो प्रेसिडेंट है या जो भी बहुत सारी जो एमपीज वगैरह होती है, अब उन्होंने भी तो ओथ वगैरह ली होगी। अब हमारा संविधान तो हर जगह ही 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 लिखता रहता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, लेकिन वो तो शी है, है ना। तो इसको हमेशा गलत करना, और आपको जैसा मैंने बताया था प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर, you should write like this, ठीक है। She or he must make an oath or subscribe to an affirmation before a person जिसको ऑथराइज कर रखा हो इलेक्शन कमीशन ने फॉर दिस पर्पस। अगेन, यानी कि, यानी कि अगर हम लोग बात करें शपथ ग्रहण समारोह की, उसकी प्रक्रिया की, तो ये प्रोसीजर एमपी और एमएलए दोनों के लिए सेम है कि नहीं है, बताओ, बोलो बोलो। और इसी में अगर मैं ऐड कर दूं, क्या ये चीज एमएलसी के लिए भी सेम है क्या, है ना? तो इसको भूलना नहीं है, क्योंकि शाइनी यहां पर क्या लिखा हुआ है, स्टेट लेजिस्लेचर। अभी वो स्पेसिफिक बात नहीं कर रहा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की। लेजिस्लेचर तो एक पूरा ऐसा पार्ट है ना जैसे पार्लियामेंट है। लेजिस्लेचर के कितने हाउस हैं राज्य लेवल पर, बताओ? दो, है ना। हाँ, वो अलग बात है, जैसा कि मैं बार बार बोलता रहता हूँ, स्पेसिफिक अब तो आप जान गए हो, ठीक है। अभी मैक्रो लेवल से बात करते हैं कि हाँ छह राज्य ऐसे हैं जिसके अंदर सेकंड हाउस है, मतलब 90% केसेस के अंदर स्टेट लेजिस्लेचर हमारे देश में कैसी है, बाईकैमरल या यूनिकैमरल? यूनिकैमरल। पार्लियामेंट कैसा है? बाईकैमरल, ठीक है।
ठकुराइन, तीसरा हाउस क्यों नहीं बना अभी तक? जबकि लोकल गवर्नमेंट तो हो, लोकल गवर्नमेंट भी फंक्शन करती है, central government, state government, local government, तो तीसरा हाउस क्यों नहीं है? नहीं नहीं, जरूरत तो है, जरूरत तो इसकी भी है। पता है आपको, पता है आपको, पता है एक बात चल रही है अभी, ऑल इंडिया सर्विसेज है ना, उसके अंदर बात चल रही है इंडियन एजुकेशन सर्विस की, किसको ऐड कर दो। अच्छा हाँ, मतलब दे, देश में क्या है देखो, जैसे एजुकेशन का मामला ना ग्राउंड लेवल से हायर लेवल तक बहुत उथल पुथल का रहता है। ऐसी कोई सर्विस आएगी ना तो ये जो होंगे, मतलब ये डीन पे निगरानी रखेंगे, देश में क्या चल रहा है, फिर ये छोटे छोटे मुद्दों पे भी वो पॉलिसी बना सकते हैं। जैसे क्या होता है अशप्रीत, या प्राइवेट जो स्कूल कॉलेजेस वगैरह होते हैं, अपनी मर्जी से फीस इतना वो लगेगा, चार्ज इतना, मेंटेनेंस, ये भी तो देखना पड़ता है कि भाई जो जिस चीज़ के लिए तुम जो क्या, क्या कहते हैं एडिशनल चार्ज ले रहे हो फीस के अलावा, मेंटेनेंस चार्जेस वगैरह, सच में मेंटेनेंस हो रही है? वॉशरूम के अंदर पता चला शीशे निकले पड़े हैं, गर्ल्स वॉशरूम बॉयज वॉशरूम की दीवारें मिक्स हैं, लड़की यहाँ से जाए तब भी बॉयज बॉयज वॉशरूम पहुंचता है, लड़का बॉयज वॉशरूम से निकले तो गर्ल्स वॉशरूम पहुंचता है। बहुत सारी चीज़ें, मतलब इसका आउटलाइन और प्लान कुछ भी नहीं आया, ये मैं अपने मन से बोल रहा हूँ, लेकिन इसकी एक बात चल रही है। अच्छा एक बात और मैं आप लोगों को बता देता हूँ आगे बढ़ने से पहले, थोड़ा सा पढ़ाई से हटकर है, सुनने में आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा। अगर आप जिस साल एग्जाम क्लियर करो यूपीएससी का, जिस भी साल, ये वाली बात मेरी याद रखना प्लीज लाइफ टाइम, जिस भी साल आप यूपीएससी का एग्जाम क्लियर करो और अगर उस टाइम पर कोई भी एक न्यू सर्विस इंट्रोड्यूस होती है, कोई भी ऑल इंडिया सर्विस हो, ठीक है, या कैसी भी सर्विस हो, अगर वो इंट्रोड्यूस होती है, group A service, group B service, all India service, तो आप ना उसी को ज्वाइन करना जिस साल अगर आप क्लियर करो एग्जाम और अगर नई सर्विस कुछ होती है। क्यों? यहां पर आपका टॉप लेवल पे जाने के चांसेस ज्यादा रहेंगे फिर उसमें, क्योंकि you are the first one to join this service. आपका बैच फर्स्ट बैच होगा तो आप उसमें उन सारे लोगों में जो उस सर्विस का पार्ट होंगे, आप उसमें टॉप लेवल के पर्सन जो होता हो, तो हो, होता होगा कंट्री में जितना भी जो बनाया गया होगा, like cabinet secretary in the IAS rank, ऐसी आप अपनी फील्ड में जो टॉप जो भी डेजिग्नेशन होगी आप उसमें चले जाओगे। ये चीज़ एक ज्ञानी पर्सन ने मुझे समझाई थी जिंदगी में, तो ये चीज़ याद रखना, ठीक है। चाहे भले ही आपको कोई भी फिर चीज़ें एलोकेट हो रही हो कि आप आई एफ एस भी बनना चाह रहे, मिल गया आपको, आई ए एस भी मिल गया, मतलब आप सिंगल डिजिट रैंक आ गई, फिर भी अगर कुछ उस टाइम पर आपके साल में, जिस भी साल आपका क्लियर होता है, आपके सामने मौका है डैट एक नई सर्विस इंट्रोड्यूस हुई इंडिया के अंदर, आप उसी को ज्वाइन करना आंखें बंद करके।
She or he must make or subscribe to an oath or affirmation before the person authorized by election commission for this purpose. अपनी ओथ और अफर्मेशन में वो कसम खाता है झूठी झूठी दैट uh, वो संविधान के प्रति प्रति इतने रहेंगे और जो भी होता है और सोवरेनिटी और इंटेग्रिटी को अपहोल्ड करके रखेंगे, ठीक है। अब बाई कैमरल लेजिस्लेचर स्टेट लेवल पर भी है, तो शी और he must not be less than thirty years of age in case of legislative council. मैंने सुबह आपको एक टेबल बनवाया था parallelly, legislative council state level पे वर्क कर रहा है, सेंट्रल, सेंट्रल लेवल पे कौन वर्क करेगा? लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट लेवल पे काम कर रही है, सेंट्रल लेवल पे कौन? एक ऐसी पोस्ट का नाम बताओ जो कि सेंट्रल लेवल पे है लेकिन स्टेट लेवल पे नहीं है। तो ये देख लो, ये सारे पॉइंट इसके सेम है, सारे पॉइंट इसके सेम है। उसके बाद उसको कुछ और क्वालिफिकेशन भी पोजेस करनी पड़ेगी जैसे ले डाउन करी गई है पार्लियामेंट के द्वारा। अब देख रहे हो यहां पर कीवर्ड, इधर भी पार्लियामेंट था तो इधर पार्लियामेंट लिखना तो यार मुझे समझ में आता है, चलो ठीक है कि यहां पार्लियामेंट लिखा हुआ है तो यहां पर तो चलो समझ में आता है कि ये चैप्टर ही पार्लियामेंट के ऊपर है और एमपीज की बात हो रही है। यार एमएलए और एमएलसी की बात पर भी जो क्वालिफिकेशन जो डिसाइड करेगा वो पार्लियामेंट को दिया गया अधिकार। जी हाँ, क्योंकि हमें ये ऊपर के टॉपिक से भटकना नहीं चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन ने ले डाउन कर रखी है कुछ क्वालिफिकेशन, तो भैया कॉन्स्टिट्यूशन जो है देश में सबसे बड़ा लॉ मेकिंग जो बिल्डिंग है, जो घर है, वो पार्लियामेंट है। ये जिम्मेदारी विधानसभाओं को थोड़ी ना दे देगा, और वो इसलिए नहीं देगा क्योंकि एक राज्य की विधानसभा का नेचर काम करने का अलग होता है, उसकी मेंबरशिप अलग होती है। इसके लिए कॉमन तरीके से अगर प्रक्रिया बनानी है तो वो कौन कर सकता है? वो सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट कर सकता है, जिसका ने-, नेचर सर्दी मौसम, सर्दी गर्मी बरसात कोई सा भी मौसम हो, कैसी भी परिस्थितियां चल रही हो, पार्लियामेंट का नेचर, उसके द्वारा बनाए गए कानून और उन कानूनों का impact Kashmir to Kanyakumari, Gujarat to Arunachal, Lakshadweep, Andaman Nicobar, हर जगह सेम रहता है। जबकि विधानसभा अलग-अलग तरीकों में फंक्शन करती है हर एक राज्य में, क्योंकि उसके नंबर्स भी चेंज होते हैं, पार्टी कौन चला रही है वो चेंज होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है। यानी कि हम अपनी डिबेट को अभी तक, अभी तक क्या करके कंक्लूड कर सकते हैं यहां पर क्वालिफिकेशंस वाली बात को, क्या सीखा अभी तक हमने कि पार्लियामेंट किस किस के लिए क्वालिफिकेशंस के ग्राउंड बना सकता है। लोकसभा के एमपी के लिए बना सकता है क्या? जल्दी बताओ। राज्यसभा के एमपी के लिए बना सकता है क्या? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के एमएलए के द्वारा एमएलए के लिए बना सकता है क्या? स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के एमएलसी के द्वारा बन-, अ, एमएलसी के लिए बना सकता है क्या?
और इन सब का एक कॉमन सोर्स क्या है, कौन बनाएगा इन सब के लिए क्वालिफिकेशन का ग्राउंड? पार्लियामेंट। पार्लियामेंट को ज़िम्मेदारी किसने दी है? कॉन्स्टिट्यूशन ने। दोनों लेवल पे दी है क्या, सेंट्रल लेवल पे भी स्टेट लेवल पे भी? ठीक है, तो यानी कि हम अगर वाइंड अप करें इसको, कौन तीन लोग हमें देखने को मिलते हैं? MPs plus MLA plus MLC भी आएँगे क्या? बिल्कुल आएँगे। अब पार्लियामेंट को अगर ये ज़िम्मेदारी दी गई है तो याद रखना पार्लियामेंट ने कोई नया एक्ट नहीं बनाया है, पार्लियामेंट उसी एक्ट को बेस लेकर चलता है। कौन सा? Representation of people act 1951। बस जानने वाली बात यह है, क्वालिफिकेशंस के चार ग्राउंड्स उसने मेंशन करे थे when we talk about parliament, और कॉन्स्टिट्यूशन ने in case of state legislature चार ग्राउंड्स ही मेंशन कर रखे हैं। एक सेकेंड, पार्लियामेंट को जब ज़िम्मेदारी दी गई थी तो पार्लियामेंट ने under representation of people act 1951 MPs के लिए कितनी एडिशनल क्वालिफिकेशन इंट्रोड्यूस कर रखी है? दो। जबकि एमएलए और एमएलसी के लिए आरपीए के अंदर कितनी क्वालिफिकेशंस हैं? तीन। ये चीज रखना, यानी कि स्टेट लेवल पे ना हर एक चीज एक्स्ट्रा होती है। जैसे नॉमिनेशन के ग्राउंड को देख लो आप, literature, art, science, social service, चार तक तो पार्लियामेंट में भी है, पांचवा यहां पर आ जाता है कोऑपरेटिव मूवमेंट। पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए आरपी एक्ट, दो बातें वहाँ लागू होती हैं पार्लियामेंट के अंदर, लेकिन when it comes to state legislature तीन बातें लागू होती हैं। अब देखना है हमें ये तीन एडिशनल क्वालिफिकेशंस है कौन कौन सी, लेकिन यहाँ पर एडिशनल क्वालिफिकेशन किसके लिए बात हो रही है? सिर्फ और सिर्फ किसके लिए? जल्दी बताओ, बंदों के नाम बोलो, एमएलए और एमएलसी। ठीक है, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशंस की। Number one, a person to be elected to the legislative council, वो एक अपनी राज्य के लेवल पर जो असेंबली होंगी वहाँ से एक इलेक्टर होना चाहिए। यानी कि क्या है इसका मतलब, राज्य के लेवल पर उसका क्या होना चाहिए अपने, उससे अगेन सेम चीज क्या है, वोटर आईडी कार्ड। ठीक है, इन द कंसर्न्ड स्टेट। और यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब यह है, अब तो किसी को कोई डाउट नहीं है। मैंने एक इंडिया का मैप ड्रॉ करा था शाइनी, जिसमें मैंने पूरे देश को बांटा था लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसीज के बेसिस पर, और फिर एक राज्यसभा की जो सीटें लोकसभा के अंदर थी वो अलग, वो अलग मैप था, लेकिन सेम राज्य में जब विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं तो वो और छोटे-छोटे लेवल पे बढ़ गई थी। याद है? याद है भाई? दिल्ली में लोकसभा की कितनी सीटें होती हैं? सात, लेकिन विधानसभा की सत्तर। अब बताओ दिल्ली का नक्शा नहीं बदलेगा? बताओ लोकसभा के चुनाव में और विधानसभा के चुनाव में बदलेगा कि नहीं बदलेगा? ये चीज है।
ठीक है, इन द कंसर्न स्टेट। और इस चीज को, इस चीज को कौन देखेगा that you are qualified even after this voter ID card है, आप राज्य की किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है उस राज्य की, उस पर्टिकुलर कहीं पर भी, मतलब एक कंसर्न स्टेट के अंदर जहां पर भी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वहां पर आप इलेक्टर हो, इस चीज को देखेगा कौन? To be qualified by governor's nomination, he must be a resident in the concerned state. अगर वो नॉमिनेट, अभी, अभी अगर वो नॉमिनेशन से आ रहा है, वोटर आईडी कार्ड है, सब कुछ है, लेकिन वो पर्सन चुनाव, मतलब क्या कहते हैं, चुनावी प्रक्रिया से नहीं आ रहा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट की कोई बात ही नहीं है, गवर्नर के नॉमिनेशन से आ रहा है। अब गवर्नर का नॉमिनेशन की बात हो रही तो जल्दी बता दो कौन से घर की बात हो रही है यहां पर, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अरे स्टेट लेजिस्लेचर तो दोनों होते हैं अब तो, लेकिन वो एंग्लो इंडियन तो खत्म ही कर दिया ना, अब किसकी बात हो रही है? यानी कि किसकी बात हो रही है? एम एल सी, इन्हीं का तो नॉमिनेशन होता है। फटाफट जल्दी बताओ मुझे फील्ड कौन कौन सी? Literature, art, science, social service and cooperative movement. ठीक है अशप्रीत, ये सीएम कोऑपरेटिव मूवमेंट है, ठीक है, कोई चीफ मिनिस्टर का खास नहीं होना चाहिए, इसका मतलब ये नहीं है। ही और she must be a resident in the concerned state. अगर उसे गवर्नर की नॉमिनेशन अगर चाहिए, ऑब्वियस ही बात है। मुझे बात बताओ अर्पित, मध्य प्रदेश की विधानसभा है तो असम के किसी बंदे को तो नहीं लेकर आएंगे ना यहाँ पर उधर क्या कहते हैं विधायक बनाने के लिए, एमएलसी बनाने के लिए, है ना, ये चीज है। <clears throat> जैसे पार्लियामेंट के लेवल पर, पार्लियामेंट के लेवल पर जब भी एमपीज जो होते हैं उनका नॉमिनेशन कौन से हाउस में होता है, जल्दी बताओ। अब लोकसभा के लिए तो खत्म ही कर दिया गया है। बारह जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं कहाँ के होते हैं बताओ? राज्यसभा के। इनको नॉमिनेट करता कौन है अशप्रीत? राज्यों के लेवल पे प्रेसिडेंट की जगह कौन काम करता है, है ना, ये है। अच्छा, इसका नंबर क्यों नहीं लिख पाया ये? क्योंकि अलग-अलग स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में नंबर के हिसाब से नॉमिनेशन भी सेम रहेंगी कि बदलेगी बताओ? बदलेगी, ऑब्वियस सी बात है। क्या पहली कंडीशन सबको समझ में आ गई? एक तो ये है कि आपका किसी भी, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, बस एक मिनट, एक मिनट, हाँ हाँ, ये इसी, इसी रीजन की वजह से बदलेगी, यस, ठीक है, हर जगह नहीं है, और नहीं उसके नंबर भी चेंज है ना फिर, फिर हर जगह विधान परिषद के नंबर भी चेंज है, सेम नहीं है ना, वो डिपेंड करता है कि विधानसभा के नंबर कितने हैं, हम्म मुझे एक बात बताओ, आ, किसी ये वोटर आईडी कार्ड जो होना चाहिए पर्सन का, ये तो किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर हो सकता है for an assembly constituency in the concerned state, उस स्टेट में कहीं पर भी हो वो करके। लेकिन गवर्नर का अगर नॉमिनेशन चाहिए तो वो क्या होना चाहिए, वहां पर क्या होना चाहिए? हम्म रेसिडेंट, ठीक है। और ये वाली बात जो हम पढ़ रहे हैं किसके लिए पढ़ रहे हैं, जल्दी बताओ फिर से। स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, और ये स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल से बंदों का कौन बंदे आते हैं? एम एल ए के सी? सी। एम एल सी हर एक राज्य में मिलेगा क्या? मिनिमम एक एम एल सी तो होता ही होता है क्या? नहीं। एम एल ए, एम एल ए लेकिन होता है भारत के हर एक राज्य में कहीं ना कहीं, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कौन सा हाउस मिलेगा ही मिलेगा राज्यों के लेवल पे। हम्म ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, मैं बार बार इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि देखो क्या होता है, पॉलिटी जिस टाइम पे आप सुन रहे हो ना उस टाइम पर दिमाग काम करता है, फिर बाद में ना टेस्ट सीरीज वगैरह में गलती होकर बंदा फ्रस्ट्रेट हो जाता है। फिर एक, एक और मैंने हरकत देखी है लोगों की, जब उनकी कोई चीज़ गलत हो जाती है तो वो टाइमली रिवीजन नहीं करते, फिर वो चैप्टर जो चैप्टर में गलती होती है उसको दोबारा से स्टार्ट करते हैं, फिर वो कि हम फ्रेश तरीके से स्टार्ट करेंगे, और बार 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 ये साइकिल रिपीट होती रहती है और पर्सन वहीं फंसा रहता है उसी टॉपिक पर, उसी चैप्टर पर या पूरी एक बुक पर। तो ये गलती मत करना, ठीक है। जितना ये टाइम मांगता है रिवीजन के लिए इसको देना पड़ेगा, एक बार की बात है। लेकिन दूसरा, दूसरी क्वालिफिकेशन का ग्राउंड किसके द्वारा ले डाउन करा गया है? आरपीए 1951 के द्वारा, यानी कि पार्लियामेंट के एक एक्ट के द्वारा। पार्लियामेंट को ये पावर किसने दी कि ये सेकंड क्वालिफिकेशन ले डाउन कर सके? कॉन्स्टिट्यूशन है। अगर एक पर्सन को इलेक्ट होना है, हमने ऊपर वाले पॉइंट के अंदर किसकी बात कर ली? विधान परिषद की। अब बात करते हैं विधानसभा की। अगर एक पर्सन को इलेक्ट होना है to the legislative assembly, she और he must be an elector for an assembly constituency in the concerned state. इस वाले पॉइंट के अंदर तो कोई दिक्कत नहीं लगी होगी, सिर्फ यही वाली बात कर रहा है वो। ऊपर वाले केस में भी नीचे वाले केस में भी क्या कंबाइन करके बोले इस पॉइंट को? एक पॉइंट तो कॉमन है, क्या बोल, क्या बोलना पड़ेगा, क्या चीज होनी चाहिए? वोटर आईडी, इलेक्टर, इलेक्टर। बस ये जो रेसिडेंट वाली बात है ये कौन, कौन सी जगह पर लागू होती है, कौन से हाउस के लिए? लेजिस्लेटिव काउंसिल। और ये सिर्फ क्यों होती है? क्योंकि, क्योंकि जल्दी बताओ क्यों होती है? क्योंकि वहां पर क्या होती है, नॉमिनेशन, गवर्नर नॉमिनेट करता है, ठीक है। उसके बाद तीसरी कंडीशन, यहां कितनी कंडीशंस थी? सिर्फ दो, ठीक है। तीसरी, शी और he must be a member of a schedule caste और शेड्यूल ट्राइब, अगर उसे वो सीट कंटेस्ट करनी है जो एससी और एसटी के लिए रिजर्व्ड है। लेकिन सेम चीज है वही जो हमने पढ़ा था पार्लियामेंट वाले उसमें चैप्टर में, एक मेंबर जो एससी या एसटी से बिलोंग करता है, ठीक है, मेंबर है अगर वो शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब का, वो नॉन रिजर्व सीट्स पे भी इलेक्शन लड़ सकता है। यानी कि अश्विनी देख रहे हो, एससी और एसटी कैंडिडेट जो हैं वो रिजर्व सीट जो उनके लिए रिजर्व्ड है उस पर तो चुनाव लड़ ही सकते हैं, ठीक है, एमएलए या एमएलसी के, लेकिन जो नॉन रिजर्व सीट्स है मतलब जनरल की जो सीट्स हैं ये उससे भी लड़ सकते हैं चुनाव। तो ये चीज हमने उधर भी पढ़ी थी। अरे अलाउड है बस उनको कि वही यार, इसके पीछे एक ही आर्ग्यूमेंट होती है जो हर कोई देता है, इनके खिलाफ पास में डिस्क्रिमिनेशन हुई है, इनको हमें जल्दी अपलिफ्ट करना है, इस वजह से। लेकिन ये चीज किसके लिए नहीं है यहां पर लागू? आपको क्या टर्म नहीं दिख रहा, बताओ जल्दी बताओ किसके लिए नहीं है ये? हम्म, ठीक है, इसको एक्स्ट्रा मान के मत बैठ जाना। सेम चीज है ना ये, बताओ शाइनी, कोई दिक्कत तो नहीं लगी ना? वही चीज है ना, बस एडिशनल हमने यहां पर क्या पॉइंट पढ़ा, एडिशनल हमने क्या पॉइंट पढ़ा, विधान परिषद के लिए है ना, गवर्नर की नॉमिनेशन के चक्कर में, गवर्नर की नॉमिनेशन के चक्कर में वो उसी स्टेट का नागरिक होना चाहिए। अब देखो क्या होता है, अब मैंने ये साइमल्टेनियसली दो पेज क्यों खोल रखे थे, अब इसकी महत्वता को समझो। ऐसी एक रिक्वायरमेंट ना पहले राज्यसभा के अंदर भी थी, जैसा कि आपको पता है राज्यसभा का पैरेलल हाउस कौन स्टेट लेवल के अंदर, जल्दी बताओ, विधान परिषद, ठीक है, विधान परिषद। ये कंडीशन इसलिए भी थी कि कोई भी एक कैंडिडेट जो कि राज्यसभा के लिए इलेक्शन कंटेस्ट करना चाह रहा है फ्रॉम अ पर्टिकुलर स्टेट, वो एक इलेक्टर होना चाहिए in that particular state only. 2003 में, 2003 में इस चीज को खत्म कर दिया गया और 2006 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये बिल्कुल ठीक है। लेकिन यहां पर ऐसा क्यों नहीं हुआ बताओ, लॉजिक लगाओ, थोड़ा सा ज्ञान दो बस मुझे, क्यों नहीं कर सकते हम यहां पर ऐसा, चाहकर भी नहीं कर सकते, बताओ क्यों नहीं कर सकते? यार एक राज्य की विधानसभा के अंदर उसी राज्य का तो लौंडा या लौंडिया बैठेंगे ना, ऐसे सब मिक्स नहीं हो जाएगा शाइनी? फिर, फिर, फिर मतलब ही क्या है उस पर्टिकुलर, अ, स्टेट में इस एक हाउस का? फिर तो ऐसे किसी भी हाउस को कहीं पर भी भेज दो किसी भी मेंबर को, मध्य प्रदेश का एमएलए जाकर जेएनके की असेंबली में बैठ जाकर बैठ जाए, जेएनके का बैठा हुआ है केरला की विधानसभा के अंदर। यहाँ पर लॉजिक आपको समझ में आ रहा है भाई? राज्यसभा जो है वो ऑल इंडिया लेवल पे फंक्शन करता है, ठीक है यार। विधान परिषद तो किसी एक राज्य का होता है ना अशप्रीत, और वो भी सारे राज्यों के अंदर तो है नहीं। यहां पर ये जो कंडीशन है ठकुराइन बताओ, दैट शी और he must be a resident in the concerned state. जिस स्टेट में गवर्नर ने नॉमिनेशन करनी है तो उसी स्टेट में तो होगा। अब एक बात बताओ, देश में कितने राज्यों के अंदर हमारे विधान परिषद देखने को मिलती है? कितनी है टोटल? छह। छह के अंदर देखने को मिलती है। पंजाब के अंदर है क्या दो हाउसेस? नहीं है। अब यहां का गवर्नर कहां का? यूपी। यूपी के अंदर है दो हाउसेस? यस। यूपी का राज्यपाल पंजाब से किसी भी बंदे को उठा लेगा क्या यहां पर एमएलसी बनाने के लिए? बताओ, वो पर्सन कहां का होना चाहिए अगर उसे यूपी की विधान परिषद के अंदर बैठना है अर्पित, तो कहां वो पर्सन कहां का होना चाहिए रेसिडेंट? यूपी का ही। ये चीज पहले ना राज्यसभा के अंदर करी जाती थी कि जो जहां से इलेक्टर है इन पर्टिकुलर स्टेट, जहां से वो इलेक्शन लड़ रहा है वो उसी राज्य के अंदर, मतलब ये कंडीशन थोड़ी सी अलग है, आप कहोगे यहाँ पर कुछ और बात है वहां पर कुछ और बात है, बिल्कुल I agree, लेकिन समझने की कोशिश करो कि जब आप किसी न किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन तो लड़ोगे, तो जिस राज्य की कॉन्स्टिट्यूएंसी से आप इलेक्शन लड़ रहे हो, पहले राज्यसभा के लिए 2003 तक ये कंडीशन थी, 2003 में इसको हटाया गया, फिर उसके बाद 2002 तक थी ये कंडीशन कि आप वहां पर, ठीक है, एक इलेक्टर भी होने चाहिए इन पर्टिकुलर स्टेट। इस चीज को खत्म कर दिया गया क्योंकि राज्यसभा को कैसा देखा गया शाइनी, थोड़ा सा ब्रॉड माइंडेड होते हुए कि ये पूरे ऑल इंडिया लेवल पे फंक्शन करता है। लेकिन यहां पर राज्यसभा के अंदर तो एक और बात पे कंफ्यूज मत होना, यहां पर सिर्फ कंडीशन है इलेक्टर की, इलेक्टर की ये थी, और इसको भी खत्म कर दिया गया कि कोई ऐसी जरूरत नहीं है, आप कहीं से भी लड़ सकते हो। इसका मतलब हमने लॉजिकली यही कंक्लूड करा था ना, बताओ राज्यसभा के चुनाव के लिए आप कहीं से भी आ सकते हो इलेक्शन लड़ने, बताओ
इसकी रिकॉर्डिंग से भी बन जाता है वीडियो ना।
किसी भी जगह से लड़ सकते हो कि नहीं लड़ सकते हो? <clears throat> आपका वोटर आईडी कार्ड कहीं और हो और किसी और राज्य से लड़ सकते हो आप?
होती है ना इसकी रिकॉर्डिंग हो जाती है ना
यस। यहां कर पाओगे ऐसा?
हो जाती है ना इसकी।
नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि राज्य के लेवल पे तो बंधे हुए हो, और उसमें से भी अगर अपर हाउस की बात कर ले तो इलेक्टर तो छोड़ो, इलेक्टर से भी ज्यादा एक, एक टफ कंडीशन क्या है, एक टफ कंडीशन क्या है?
नहीं नहीं, रेसिडेंट होना चाहिए। नॉमिन, नॉम, हाँ शाइनी बोल तो ठीक रहे हो, नॉमिनेशन के लिए ही रेसिडेंट होना चाहिए। और कहाँ होना चाहिए रेसिडेंट? जिस राज्य में राज्यपाल गवर्नर नॉमिनेशन कर रहा है उसी राज्य के अंदर क्या होना चाहिए वो पर्सन? रेसिडेंट। ठीक है, किसी को कोई भी दिक्कत है दोनों जगह का मतलब कैसे? नहीं नहीं, रेसिडेंट यार ऐसा नहीं होता कभी दोनों जगह का। हमने पढ़ा था यार, मैंने तुम्हें फिर वो क्यों पढ़वाया सिटीजनशिप वाला चैप्टर, उसके लिए भी कुछ महीने और कुछ वो बिताए होने चाहिए ना। इस चीज़ को देखता फिर अगेन एक प्रोसीजर ले डाउन कर रखा है इसके लिए, इतने इतने टाइम वो वहाँ पर होना चाहिए, टेम्पररी ना रह रहा हो, अप एंड डाउन ना कर रहा हो रोज रोज के आप तीन दिन जाके यहाँ रह रहे हो वहाँ रह रहे हो। रेसिडेंट की भी लिए एक डेफिनेशन होती है। दो जगह का कोई कैसे रेसिडेंट हो सकता है? आपका शरीर अभी कहाँ बैठा है बताओ? यूपी के मुंबई? <laughs> अर्पण स्टाइल देख रहे हो, अभी तो हम यूपी में ही है, <laughs> मतलब मुंबई जा सकते हैं। शाइनी कहाँ बैठे हो अभी, वेस्ट बंगाल के बांग्लादेश?
हम्म।
<laughs> वेस्ट बंगाल। तो इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.